Press the bell icon of the Epaathshaala channel and never miss another update.
दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि हमने cold world war chapter start किया है। ये ट्वेल्थ क्लास की पॉलिटिकल साइंस का पहला चैप्टर है। दोस्तों वीडियो का पहला पार्ट पहले ही अपलोड हो चुका है, ये वीडियो का सेकंड पार्ट है। अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो ज़रूर जाके वॉच करिए, अदरवाइज़ आप शीतयुद्ध को कभी समझ ही नहीं पाएंगे कि शीतयुद्ध की शुरुआत कहाँ से हुई थी, शीतयुद्ध का मतलब क्या होता है, या इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन। ओके, तो हमारी जो वीडियो थी दोस्तों वो हमने पहले चरण को काफ़ी हद तक ख़त्म कर लिया था। ये अब जो सेकंड फेज है शीतयुद्ध का वो हम स्टार्ट कर रहे हैं इसके अंदर, यानी कि विस्तार का दूसरा चरण जो है इसके अंदर स्टार्ट किया जा रहा है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि इस युग के दौरान जो नेतृत्व था उनमें परिवर्तन आया था, यानी कि जो जोसेफ स्टालिन थे वो यू एस एस आर के पहले उस समय पे जोसेफ स्टालिन जो थे व्लादिमीर लेनिन के बाद आए थे और व्लादिमीर की लेनिन की मृत्यु के बाद निकिता खुर्शेव ने शासन चलाया था। कहाँ पर? यू एस एस आर के अंदर। ओके, तो अमेरिका के अंदर उस समय राष्ट्रपति आइजनहावर थे, उन्होंने राष्ट्रपति ने भागदौड़ संभाली थी। तो आप पिक्चर देख सकते हैं, निकिता खुर्शेव जो सेकंड फेज में आए थे कोल्ड वर्ल्ड वॉर के, और आइजनहावर जो है वो हमारे क्या कहते हैं यू एस ए के अंदर इन्होंने भागदौड़ संभाली थी। यानी कि कोल्ड वर्ल्ड वॉर जो है दोस्तों बहुत सारे उसके चरण हैं, जिसमें से पहला चरण जो था हमने वीडियो के पहले पार्ट में कर लिया था। ये वीडियो का दूसरा पार्ट है, इसलिए हम इसमें दूसरे स्टेप के बारे में जान रहे हैं। तो यहाँ पर बात ये हो रही है कि नाइनटीन फिफ्टी थ्री के अंदर दोस्तों पहला परमाणु परीक्षण जो है वो जो है यू एस एस आर करने वाली थी। That is why कहीं ना कहीं अमेरिका के मन में ये संदेह था, यानी कि कहीं ना कहीं ये संदेह था कि जो अमेरिका है वो जो सोवियत संघ है दोस्तों वो कहीं ना कहीं जो परमाणु हथियार है वो हथियाने की कोशिश ना कर रहा हो, जो सही मायने में अमेरिका के मन के अंदर संदेह बना हुआ था। That is why यहाँ पर अमेरिका ने भी कोशिश करी कि दूसरी कंट्रियों के साथ वो अपने रिलेशन बिल्डअप करे, जैसा कि उन्होंने सीटो बना के करा था आठ सितंबर उन्नीस सौ चौवन के अंदर। इसके बारे में हमने पहले भी बात कर ली है। उसके बाद उन्होंने फिर जो हमने देखा था फिर उन्होंने सेंटो करके दिखाया था उन्नीस सौ उनचास के अंदर। पहले इसका नाम बगदाद पैक्ट था, बाद में उन्नीस सौ उनचास में इसका नाम सेंटो पड़ गया था। तो आप बगदाद पैक्ट बोलो या सेंटो बोलो, ये ख़त्म हो गया था नाइनटीन सेवेंटी नाइन के अंदर। और उसके बाद जो हमारा सीटो था दोस्तों ये ख़त्म हो गया था नाइनटीन सेवेंटी सेवन के अंदर। लेकिन दोस्तों ये सही मायने में जब सोवियत संघ कहीं ना कहीं परमाणु परीक्षण करने जा रहा था या आणविक परीक्षण करने जा रहा था, तो इससे अमेरिका के मन में एक सवाल उठा कि क्या सोवियत संघ जो है परमाणु शक्ति की तलाश में है, यानी कि क्या सोवियत संघ इंटरनेशनल लेवल पर अमेरिका से आगे जाना चाहता है। So that is why America ने सीटो, सेंटो और नाटो जैसी चीज़ें जो थी वो रिलेशन बिल्डअप करने की कोशिश करी और इंटरनेशनल लेवल पर दूसरी कंट्रियों को अपनी आइडियोलॉजी मनवाने की कोशिश करी। क्यों? क्योंकि वहाँ पे डेमोक्रेटिक कंट्री थी दोस्तों, लेकिन यहाँ पे यू एस एस आर के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं था। तो इसी वजह से कहीं ना कहीं यू एस एस आर जो है वो ख़त्म हुआ था। आगे जाके हम समझेंगे कैसे हुआ था, लेकिन मैं क्योंकि आपको टाइमलाइन के हिसाब से पढ़ा रहा हूँ इसलिए मैं आपको भटकाना नहीं चाहता। तो यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ अभी तक हमने ये देख लिया कि नाटो ने बहुत कुछ, नाटो जो हुआ था वो हुआ अमेरिका के द्वारा, सेंटो जो हुआ था दोस्त, सीटो जो हुआ था वो हुआ था अमेरिका के द्वारा, सेंटो जो हुआ था वो हुआ था अमेरिका के द्वारा, यानी कि यू एस एस ए के द्वारा दोस्तों ये सारी तीन जो इंटरनेशनल पॉलिसीज थी वो बनाई गई थी। लेकिन आपको क्या लगता है कि यू एस एस आर कुछ नहीं करेगा? यू एस एस आर भी बहुत कुछ करने की कोशिश करेगा, जिनमें से एक था वारसो पैक्ट। तो दोस्तों वारसो पैक्ट भी एक मिलिट्री अलायंस था, लेकिन वो यू एस एस आर के द्वारा था। ये इस पे ज़्यादा फोकस करेगा क्योंकि ये आपके चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसीलिए। वारसा संधि दोस्तों क्या थी यू एस एस आर के द्वारा? वारसा संधि का मेन सिद्धांत जैसे नाटो का था, इसका भी मेन सिद्धांत था शांति और समाजवाद का संघ बनाना है, union of peace and socialism. उसके बाद यहाँ पे सहयोग और आपसी सहायता करनी है, एंड then तीसरा पॉइंट सामूहिक बचाव, कलेक्टिव डिफेंस, और उसके बाद चौथा काम मैत्री की संधि, ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप। ये कोशिश ये कर रहे हैं कि जो कंट्रियां यू एस एस यू एस ए के साथ नहीं गई है उन सारी कंट्रियों को अपनी आइडियोलॉजी पहुंचाने की कोशिश की जाए, क्योंकि उस समय पे इसकी शुरुआत जो हुई थी चौदह मई उन्नीस सौ पचपन के अंदर वारसा के अंदर हुई थी। वारसा इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि ये पोलैंड की जो राजधानी है वारसा है, और वहाँ पे यू एस एस आर ने सभी कंट्रियों के साथ मिलके वारसा पैक्ट पे साइन करा था। इसका मेन सिद्धांत आप देख सकते हैं ये क्या था, ये क्यों ख़त्म हो गया था, क्योंकि जब यू एस एस आर ख़त्म हो गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में, तो उसके बाद ये यू एस एस आर की जो पॉलिसी थी वारसो पैक्ट वो भी ख़त्म हो गई थी। अब यहाँ पे इसका जो हेडक्वार्टर था ये कैसा टाइप कैसा था, मिलिट्री अलायंस था, क्योंकि ये जो वारसो पैक्ट है दोस्तों ये एक तरीके का नाटो की तरह ही है, बस नाटो जो है वो अमेरिका के द्वारा चलाया गया है और ये वारसो पैक्ट जो है वो यू एस एस आर के द्वारा चलाया गया है। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन जो मैंने आपको बेसिक बातें ये बताई हैं ये आपको किताबों के अंदर नहीं मिलेगी, इसे नोट डाउन ज़रूर करना, ठीक है। और उसके बाद इसका हेडक्वार्टर ऑफकोर्स मॉस्को के अंदर ही होगा, रशिया की राजधानी है मॉस्को, वहीं पे था। और उसके बाद दोस्तों शुरुआती समय में इस कंट्री का नाम जो था, और इस कंट्री के अंदर जो चौदह मई उन्नीस सौ पचपन के अंदर जो बना था दोस्तों, तो उस समय पे इसको वारसो पैक्ट के नाम से जाना गया था क्योंकि पोलैंड के अंदर हुआ था, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया। उस समय इसकी कंट्रियाँ जो थी अल्बेनिया थी, बुल्गारिया थी, चेकोस्लोवाकिया थी, ईस्ट जर्मनी था, हंगरी थी, रोमानिया था और खुद यू एस एस आर था, यानी कि सोवियत संघ था। जोसेफ स्टालिन ने इसकी शुरुआत करी थी उन्नीस सौ पचपन के अंदर। तो आप ये देख सकते हैं उन्नीस सौ पचपन के अंदर, क्योंकि अब हम सेकंड फेज पढ़ रहे हैं तो उन्नीस सौ पचपन के बाद वाला मैं बता दूं आपको, ये ज़रूरी इसलिए था कि ये नाम आपको किताबों के अंदर नहीं मिलेंगे। तो आप ये देख सकते हैं, ये टोटली बेसिस पे वो मैप दिखाने की कोशिश कर रहा है कि जिस तरीके से ये आयरन कर्टन जो है वो बढ़ता जा रहा है, ये जो नीली चादर, लाल चादर की दीवारें जो आपको दिखाई दे रही है, वो कोशिश ये कर रही है कि अपने दायरे को बढ़ाए। तो कोशिश करिए कि जितनी कंट्रियां उनके साथ आ सकती है वो कंट्रियां उनके साथ आए, लेकिन यहाँ पर यू एस एस आर अपनी आइडियोलॉजी को बढ़ाने की कोशिश करेगा। तो ये वो जगह है जहाँ पर आप देख सकते हैं वार्सो पैक्ट साइन हुआ था और इतनी सारी कंट्रियाँ साथ में आई थी। तो कुछ ऐसे भी स्टेप हुए हैं उस समय पे जिस समय पे यू एस एस आर और यू एस ए को आमना सामना करना पड़ा था, कोरियन क्राइसिस के टाइम पे, बर्लिन क्राइसिस के टाइम पे और कॉन्गो क्राइसिस के टाइम पे। तो ये कुछ स्टेप जो है आपकी किताबों के अंदर नहीं दिए हुए हैं, लेकिन बर्लिन बर्लिन क्राइसिस जो है उन्नीस सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ बावन के बीच में है। तो थोड़ा सा इसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं, क्योंकि बर्लिन जो है दोस्तों, वो बर्लिन क्राइसिस इतना इंपॉर्टेंट क्यों था वो मैंने वीडियो के पहले वाले पार्ट में भी आपको बता दिया था। क्योंकि बर्लिन जो है राजधानी दोस्तों जर्मनी की, उसके चार हिस्से करे गए थे, इसीलिए यहाँ पे हुआ क्या था कि अगस्त उन्नीस सौ इक्यावन के अंदर बर्लिन शहर जो है सोवियत संघ ने पश्चिमी शक्तियों के क्षेत्र को आगे करने के लिए दीवार बनानी शुरू कर दी, ताकि पश्चिमी क्षेत्र जो है उनकी कंट्री के अंदर विचारधारा ना फैला सके, यानी कि ना तो यू एस ए, ना तो फ्रांस और ना तो आपका क्या कहते हैं यू के, ये सारी कंट्रियां जो है वो आइडियोलॉजी यू एस एस आर के अंदर लेके ना आ जाए, इसी वजह से अपना हिस्सा जो था यू एस एस आर का उन्होंने उनकी नाकेबंदी करनी चालू कर दी। वैसे तो अमेरिका को पसंद नहीं था ये चीज़, उन्होंने इसका कड़ा विरोध भी करा। दोनों ने अपने अपनी सेनाओं को इकट्ठा भी कर लिया था युद्ध लड़ने के लिए कि बर्लिन की दीवार अगर खींचती है तो हमारे इलाके में जो मिलिट्री सपोर्ट है वो कैसे दिया जाएगा। तो ये थोड़ा सा बहुत बड़ा स्टेप था। ये दीवार रातों रात खड़ी करी गई थी, आप ये इमेज के अंदर देख सकते हैं। यानी कि आइडियोलॉजी का इतना बड़ा खेल था कि इंटरनेशनल लेवल पर बाउंड्री के उस तरफ यू एस एस आर की सेना और बाउंड्री के इस तरफ यू एस ए की सेना जो थी तैनात थी। दीवार खड़ी होते समय भी यही लग रहा था कि शायद से वॉर हो सकता है, लेकिन वॉर नहीं हुआ। लेकिन बर्लिन क्राइसिस दोस्तों सही मायने में बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था यू एस एस आर के युद्ध के बनने के लिए। तो कहीं ना कहीं क्योंकि शीतयुद्ध है, युद्ध हो नहीं सकता था, इसीलिए युद्ध नहीं हुआ। दूसरा अगेन दोस्तों जो टर्निंग पॉइंट बना था वो नाइनटीन सिक्सटी टू के अंदर क्यूबा क्राइसिस था। पेपर में हमेशा हर साल यही आता है क्वेश्चन कि आप क्यूबा मिसाइल संकट से आप क्या समझते हैं। तो दोस्तों नाइनटीन सिक्सटी टू के अंदर, क्योंकि जिस समय पे निकिता खुर्शेव थे दोस्तों, उन्होंने अपनी संधि कर ली थी। किन से संधि कर ली थी? क्यूबा के उस समय पे प्रीमियर बोल लीजिए, प्रधानमंत्री बोल लीजिए, उनसे संधि कर ली थी। क्या ये संधि कर ली थी कि वो क्यूबा के अंदर सैनिक अड्डा बनाएंगे और अमेरिका का जो राष्ट्रपति था जे एफ कैनेडी, उन्होंने इसका विरोध करा। अब देखिए पहले आइजनहावर थे, लेकिन नाइनटीन सिक्सटी टू तक आते आते आइजनहावर हट गए और जो जे एफ कैनेडी है वो नए प्रेसिडेंट वहाँ पे बने। अब यहाँ पे निकिता खुर्शेव दोस्तों, निकिता खुर्शेव जो यू एस एस आर के प्रधानमंत्री बोल लीजिए, प्रीमियर बोल लीजिए, सबसे बड़े व्यक्ति यही है। अब इन्होंने क्या करा कि इन्होंने जो क्यूबा है दोस्तों उसकी इलाके में मिसाइल जो है, सैनिक हथियार जो है, सैनिक अड्डा जो है वो बनाने की कोशिश करी। अब इसके पीछे भी एक स्टोरी है, एक कहानी है कि क्यूबा शहर ही क्यों चुना गया और क्यूबा के लोगों ने यू एस एस आर को अपने इलाके के अंदर सैनिक मदद क्यों दी। तो इसके ऊपर बहुत बड़ा फिलॉसफी है जो मैं इतना रिवील नहीं करना चाहता क्योंकि वो इस पार्ट से रिलेटेड तो है लेकिन बहुत बड़ा पार्ट हो जाएगा। लेकिन बस आप ये समझने की कोशिश करिए कि अमेरिका को ये पता चल चुका था कि क्यूबा के अंदर कहीं ना कहीं जे एफ कैनेडी को ये पता चल चुका था कि जो निकिता खुर्शेव है उन्होंने सैनिक अड्डा बना दिया है क्यूबा के अंदर, जो उनके लिए बहुत बुरा है। इसी वजह से अमेरिका के राष्ट्रपति ने क्यूबा की नाकेबंदी करने की घोषणा कर दी। उन्होंने कहा कि जो क्यूबा के अंदर सैन्य संगठन बनाया जा रहा है सोवियत संघ के द्वारा वो बहुत गलत है और वो किसी भी प्रकार के युद्ध में युद्ध को नहीं बढ़ाना चाहते, वो नहीं चाहते कि युद्ध हो। उसका दोस्तों ऐतिहासिक रीज़न आप इसके इलाके से देख सकते हैं कि अमेरिका दोस्तों टापू, आप क्यूबा आपको दिखाई दे रहा होगा, क्यूबा एक टापू देश है जो अमेरिका से बस कुछ चंद किलोमीटर की दूरी पे है। अब यहाँ पे यू एस एस आर ने अपने मिसाइलें तैनात करी हैं अगर दोस्तों, तो यहाँ से काफ़ी हद तक वो यू एस ए के इस इलाके तक काफ़ी आप रेडार आप देख सकते हैं, इस रेडार को बहुत गंदी तरीके से नुकसान पहुंचा सकता है। सो that is why यहाँ पे यू एस ए ने कोशिश ये करी कि कहीं ना कहीं अगर सोवियत यूनियन वाले अपने जहाज़ लेकर यहाँ से अपने मिसाइलों को स्टार्ट करने आए अगर, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो शीतयुद्ध है वो युद्ध में तब्दील हो सकता है और अमेरिका का बहुत बड़ा हिस्सा जो है कहीं ना कहीं ख़राब हो सकता है। ये विस्फोटक इतना खतरनाक हो सकता था जैसा कि जापान के अंदर हिरोशिमा और नागासाकी जैसा था, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे पूरी तरीके से क्यूबा को आप देख सकते हैं घेर लिया गया था यू एस नेवल के द्वारा और कोशिश यही करी जा रही थी कि जो यू एस एस आर के जहाज़ है, जंगी जहाज़, वो यहाँ तक ना पहुँच पाए और इससे युद्ध टल जाएगा। लेकिन दोस्तों मेरा क्वेश्चन दोस्तों आपसे यही है कि क्यूबा के अंदर जो उस समय पे आ, यू एस एस आर ने अगर मिसाइलें तैनात करी थी तो क्यूबा के अंदर परमिशन किसने दी थी, जिनका नाम आप देख सकते हैं क्यूबा की राजधानी दोस्तों हवाना है। हवाना के अंदर इसकी मिसाइल की तैनाती करी गई थी और एक सैनिक अड्डा बनाया गया था। वहाँ पे जो क्यूबा के उस समय पे सबसे बड़े व्यक्ति थे, सबसे बड़े व्यक्ति जो थे फिदेल कास्त्रो, उस समय पे फिदेल कास्त्रो ने ही परमिशन दी थी कि क्यूबा के अंदर आप मिसाइलें तैनात कर सकते हैं।
और एट प्रेजेंट टाइम क्यूबा के फिदेल कास्त्रो की मृत्यु हो गई है। अब उनके जो भाई हैं वो राहुल कास्त्रो जो है, राहुल कास्त्रो वो वहाँ पे राष्ट्रपति की पोस्ट पे, I think प्रधानमंत्री की पोस्ट पे वो वहाँ पे है। तो आप ज़्यादा अगर जानना है तो आप क्यूबन क्राइसिस के बारे में आप वीडियो देख सकते हैं। क्यूबन क्राइसिस के बारे में आप टॉपिक विकीपीडिया के ऊपर पढ़ सकते हैं कि क्यूबा के अंदर ही मिसाइलें तैनात करने के लिए क्यों बोली गई थी और यू एस एस आर ने क्यूबा के अंदर ही मिसाइलें तैनात क्यों करी। लेकिन इंटरनेशनल पॉलिसीज़ के अकॉर्डिंग ऐसा ये कहा जाता है कि कहीं ना कहीं जिस समय क्यूबा के अंदर मिसाइलें तैनात करी गई थी तो यू एस ए उस समय नेस्तो नाबूद हो सकता था, लेकिन फिर भी ये समय युद्ध जो था वो टल गया। इसीलिए इस युद्ध को क्यूबा मिसाइल संकट के नाम से जाना जाता है। इंटरनेशनल पॉलिसीज़ अलग अलग है। ऐसा ये कहा जाता था कि कहीं ना कहीं अमेरिका ने यू एस एस आर से जुड़े जो देश थे उनके पास मिसाइलें तैनात करी हुई थी और यू एस एस आर ने अपने प्रोटेक्शन के लिए क्यूबा के अंदर मिसाइलें तैनात करी। और ऑफिशियल बेस पे ये कहा गया कि जब तक यू एस एस आर अपनी मिसाइलें नहीं हटाएगा क्यूबा से, अगर यू एस ए जो उनसे सटे हुए देश के पास से मिसाइलें ना हटा ले, तो फिर मिसाइलें हटाई गई। फिर इन लोगों ने क्यूबा से ही मिसाइलें हटा ली। इससे शीतयुद्ध जो है वो युद्ध में तब्दील नहीं हुआ और क्यूबा मिसाइल संकट भी टल गया। इसलिए विश्व के इतिहास के लिए, विश्व की पॉलिटिकल के लिए आप देख सकते हैं कितना बड़ा मुद्दा है। ये राजनीतिक मामला ही है जिसमें एक राष्ट्रपति आता है वो दूसरे फैसले लेता है और दूसरा राष्ट्रपति आता है वो दूसरे फैसले ले लेता है। वो कैसे लेता है आप ये देख सकते हैं। तो यहाँ पर फिर फाइनली क्या हुआ कि मेन क्राइसिस जो कोल्ड वर्ल्ड वॉर का था वो यही था कि यहाँ पे दुनिया के अंदर विश्व के विश्व के बारे में एक डर फैल गया, लोगों को संदेह हो गया दुनिया के अंदर की। और जब यू एस ए के ऊपर इतना बड़ा अटैक हो सकता है और यू एस ए जो है किसी कंट्री का निशाना बन सकता है, तो सोचो जो नॉन डेवलप्ड कंट्रियां हैं, जो छोटी कंट्रियां हैं, उनके साथ कितना व्यवहार हो सकता है। यानी कि यहाँ पे दोनों पक्षों के बीच में यही कोशिश करी गई कि युद्ध ना हो, क्योंकि अगर युद्ध होता है उस समय पे तो दोस्तों बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है इंटरनेशनल लेवल पर, दूसरी कंट्रियों पर भी इसका प्रभाव पड़ेगा। तो इसी वजह से कहीं ना कहीं दोनों की आपसी समझ, मैं बोल सकता हूँ दोनों की आपसी समझ से युद्ध टल गया। और फाइनली नाइनटीन सिक्सटी थ्री के अंदर पाँच सितंबर नाइनटीन सिक्सटी थ्री के अंदर अमेरिका, सोवियत संघ, ब्रिटेन और खुद क्या कहते हैं सोवियत संघ जो है उसने इस संधि पे साइन करा। इसे मॉक्स मॉक्सो मॉक्सो मॉस्को आंशिक परीक्षण निषेध संधि बोलते हैं, Moscow partial test ban treaty बोलते हैं। नाइनटीन सिक्सटी थ्री के अंदर इसे साइन करा गया था और ये तीन कंट्रियां यू एस एस आर की राजधानी के अंदर मॉस्को के अंदर जाके उन्होंने साइन करा था, ताकि आने वाले समय पे कोई भी ऐसा युद्ध ना हो जिससे पूरे देश की शांति को खतरा हो सकता है। तो उसके बाद ताकि और भी ऐसे सीन ना हो, इसलिए निकिता खुर्शेव ने और जे एफ कैनेडी ने दोनों ने मिलके बहुत सारी ट्रीटीज साइन करी और उसके बाद निकिता खुर्शेव का कार्यकाल ख़त्म हो जाता है और जे एफ कैनेडी भी उस समय पे भारत के अंदर होते ओ जे एफ कैनेडी भी होते हैं उस समय पे, जिनकी रहस्यमय तरीके से मौत हो जाती है। लेकिन यहाँ पर मेन यही था कि कोशिश यही करी गई कि जो हथियार है उस पर नियंत्रण रखे जाए। अगर क्योंकि जिस तरीके से युद्ध हुआ था उस समय पे, अगर वो युद्ध हो जाता दोस्तों, क्यूबा मिसाइल संकट अगर टलता नहीं तो सही मायने में देश खतरे में था। तो इसलिए सबसे पहले सीमित परीक्षण प्रतिबंध संधि करी गई, इसका मतलब लिमिटेड टेस्ट बैन ट्रीटी करी गई यू एस एस आर के द्वारा और उसके बाद यू एस ए के द्वारा। इसका दोस्तों मेन मकसद यही था कि कोई भी बंदा क्या कहते हैं वायुमंडल के अंदर दोस्तों, इसको पाँच अगस्त उन्नीस सौ तिरसठ के अंदर साइन करा गया था। ये मैंने आपको बता दिया पहले ही, ये दोनों मोस्ट पावरफुल कंट्रियों के बीच में था। इसका मेन मकसद यही था कि वायुमंडल, भारी अंतरिक्ष में, पानी के अंदर कोई भी किसी भी तरीके का परीक्षण नहीं किया जा सकता है। लेकिन हाँ, भूमिगत परीक्षण पर इस पर कोई प्रतिबंध नहीं था, आप देख सकते हैं। लेकिन मेन मकसद ये था कि आप ना तो स्पेस के बाहर और ना तो पानी के अंदर, ना तो वातावरण के अंदर कोई भी परमाणु परीक्षण नहीं कर सकते। तो ये दोस्तों कहीं ना कहीं इंटरनेशनल लेवल पर ये पॉलिसी इसलिए बनाई जा रही थी कि जिन कंट्रियों के पास परमाणु बम है अब उन्हीं के पास परमाणु बम रहेंगे, दूसरी कंट्री के पास परमाणु बम नहीं रहेंगे। दूसरा जो एक ट्रीटी बनाई गई थी जिसे ये एन पी टी का नाम देते हैं दोस्तों, एन पी टी का मेन मकसद है परमाणु अप्रसार संधि। इस संधि को शुरुआती समय में ऐसा ये कहा जाता है कि जब इसको लाया गया था सोवियत संघ, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन, इन कंट्रियों के द्वारा, तो इसको उन्नीस सौ सत्तर के अंदर लागू कर दिया गया था। इसका मेन मकसद दोस्तों उस समय पे यही था कि जिन कंट्रियों के पास अब परमाणु हथियार हैं, सिर्फ उन कंट्रियों के पास ही परमाणु हथियार रहेंगे, दूसरी कंट्रियां जो है उनका इस्तेमाल नहीं कर सकती परमाणु हथियार का, यानी कि ना तो वो उन्हें बेच सकती है और ना ही उनको फैला सकती है। ये अंकुश लगाया गया था मोस्ट पावरफुल कंट्री के कंट्रियों के द्वारा। और आप ये देख सकते हैं नाइनटीन फिफ्टी फाइव के अंदर इसको काफ़ी लंबे समय तक के लिए और फैला दिया गया था। और आपको याद होगा हमारे भारत के अंदर जब परमाणु परीक्षण हुआ था तो हमने एल टी बी टी का उल्लंघन करा था, लेकिन सही मायने में दोस्तों हमने इस संधि के ऊपर साइन ही नहीं करा था, हम इसका उल्लंघन कैसे करेंगे। तो अगर ये संधियां नहीं होती इंटरनेशनल लेवल पर तो शायद से यू एस एस आर और भी बम बना सकता था और यू एस ए को निशाना पहुंचा सकता था। लेकिन फिर भी यहाँ पर दो संधियां बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर के माध्यम से, पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एल टी बी टी और एन पी टी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे नोट डाउन ज़रूर करिएगा।
और दोस्तों अभी आपने ये नहीं देखा कि इंडिया का रोल शीतयुद्ध के अंदर क्या रहा है, वो वीडियो के लास्ट पार्ट में आप जाके देखेंगे और आप देखेंगे कि कोल्ड वर्ल्ड वॉर के अंदर भारत का क्या रोल रहा है। अभी सिर्फ आपने दूसरी दुनिया और पहली दुनिया ही पढ़ी है, यानी कि पहली दुनिया यू एस ए, दूसरी दुनिया यू एस एस आर, उन्होंने क्या क्या करा था वो सब मैंने आपको ओवरव्यू देने की कोशिश करी है। अब हम पढ़ेंगे तीसरी दुनिया के बारे में जो शीतयुद्ध का तीसरा फ्रेज होगा। हम आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So this is it this part.
तो लास्ट में दोस्तों, अगर आप वीडियो को देख रहे हैं और Epaathshaala चैनल के आप सब्सक्राइबर हैं या नए सब्सक्राइबर हैं तो Epaathshaala की टीम से आप सभी को यही रिक्वेस्ट है कि आप इन सभी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कोशिश करें कि आप दूसरों को शेयर करवाने के लिए बोलें, क्योंकि आप जितना वीडियो को शेयर करेंगे उतना ही हम और लोगों की मदद कर पाएंगे, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया जब भी बढ़ेगा इंडिया। तो वीडियो के लास्ट में वीडियो को एंड तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।